हेलो दोस्तों, फिर से एक बार आप सभी को TECONICA चैनल पर स्वागत है। आपके लिए फिर से एक बार न्यू इन्फॉर्मेशन लेकर, नई मशीन लेकर और इसकी डिटेलिंग वगैरह लेकर आए हैं। अगर आपको इसको वीडियो में जाने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको पहले, सबसे पहले मिल जाए। आइए दोस्तों, बिना किसी डिले के हम वीडियो में चले जाते हैं। आज जो जिस विषय पर और जो चीज़ पर हम जिस टॉपिक को लेकर आए हैं वो है Air compression therapy device. दोस्तों, Air compression therapy device के अंदर इतनी एयर आपके ऊपर एक्ट करती है, यानी इतने एयर आपके ऊपर दबाव डालती है, ये उसके वजह से आपको जो थकन है वो थकन कम होने लग जाएगी, जो पेन है वो कम होने लग जाएगा। और आइए इसको कौन-कौन से लोग यूज़ कर सकते हैं। ये घर के अंदर भी यूज़ किया जा सकता है और कमर्शियली क्लिनिक्स के अंदर भी यूज़ किया जा सकता है, ब्यूटी सैलून्स में यूज़ किया जा सकता है। मैंने बहुत सारे डॉक्टर्स यूज़ करते हैं इसको, एम बी बी एस डॉक्टर्स वगैरह हर कोई इसे इस्तेमाल किया कर सकते हैं। सबसे पहले homeopathy doctors, electro homeopathy, Ayurveda और यूनानी वाले इसको ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि इनका सिस्टम ही बिलीव करता है कि ये लिम्फेटिक ड्रेनेज पे बिलीव करते हैं, ठीक है। लिम्फेटिक ड्रेनेज वाले इसको फर्स्ट प्रेफरेंस करते हैं, ऑक्यूप्रेशर वाले सेकंड प्रेफरेंस, और physiotherapy डिपार्टमेंट्स के अंदर भी इसको अभी इंक्लूड करना शुरू हो गया है, पहले से ही है, लेकिन physiotherapy क्लिनिक्स में बहुत ही रेयर दिखाई देता है। बहुत सा बस स्टैंड्स में वगैरह भी आजकल ऐसे मशीन्स के आना शुरू हो गए हैं। आइए अब ये कौन-कौन से पेशेंट यूज़ कर सकता है, यानी कौन से प्रॉब्लम्स में इसको यूज़ किया जा सकता है। जिसको दोस्तों थकन होती है, बहुत दूर से ट्रैवल करके आए हैं, वो यूज़ कर सकते हैं। और आइए कौन-कौन से पेशेंट यूज़ कर सकते हैं, इससे पहले हम ये जान लें कि कहाँ-कहाँ इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको दोस्तों आप अपने पैरों के लिए यूज़ कर सकते हो, अपने पेट के लिए यूज़ कर सकते हो और अपने हाथों के लिए यूज़ कर सकते हो। अब आइए कहाँ-कहाँ पर हम इसको यूज़ कर सकते हैं, यानी हम कौन-कौन से डिजीज़ेस में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इस मशीन को आप आ, क्या कहते हैं, डीप वेन थ्रोम्बोसिस की प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों में है, तो कुछ देर चलने के बाद इनको दर्द होता है, रात में दर्द होता है, ऐसे लोगों को डीप वेन थ्रोम्बोसिस की प्रॉब्लम से जो कंटिन्यूसली लड़ रहे हैं उनके लिए ये बहुत ही लाभदायक रहेगी। जिसको पैरालिसिस लकवा हुआ है, हाथों में हुआ है या पैरों में हुआ है और कमर में जिसको हो गया उसके लिए भी बेहतरीन रहेगी। और जिसको circulatory problems lower limb upper limb में है उनके लिए भी अच्छा रहेगा। और जिनको varicose veins प्रॉब्लम है उनके लिए भी अच्छा रहेगा। जिसको वेरिकोस अल्सर रहा है यानी नस, पैरों की नसों में प्रॉब्लम है, पैरों की नसों में क्लॉटिंग है, तब भी ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगी। थकन किसी को होती है, थकन रिलीफ करने के लिए भी अच्छा है। ये जिम करने के बाद जो सोरनेस मसल्स में आती है यानी दर्द जो होता है वो दर्द को रिलीफ करने के लिए अच्छा है। पेन रिलीफ के लिए भी इसको यूज़ किया जा सकता है। एडिमा यानी पैरों के अंदर सूजन, हाथों के अंदर सूजन आ, जिसको होती है उनको भी ये यूज़ किया जा सकता है। पैरों के सूजन पे मान के चलिए जिसको किडनी का प्रॉब्लम है उस पर भी यूज़ किया जा सकता है। आ, पैरों की सूजन हार्ट की प्रॉब्लम की वजह से भी आ सकती है, उस पर भी आप इस मशीन को यूज़ कर सकते हो। और दोस्तों इसको बहुत सारे कंडीशंस में आप यूज़ कर सकते हो। पैरालिसिस मैंने जैसे बताया, और जनरल रिलीफ, जनरल वेलबींग के वास्ते भी यूज़ कर सकते हो। अपनी इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए, अपनी बॉडी को शेप में रखने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो। और जिसको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम है, पैरों में जलन होती है, वो भी यूज़ कर सकते हैं। जिसको इंसोम्निया प्रॉब्लम है, रातों में सो नहीं सकते पैरों के दर्द की वजह से, वो भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ ही दिन इस्तेमाल करने के बाद आपको जो इंसोम्निया कंडीशन है वो चला जाएगा। जिसको हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है वो भी इसे कंटिन्यूसली यूज़ कर सकते हैं। आ, और आइए दोस्तों, ये इसको यूज़ करना कैसे है आप अपने घर के अंदर, इसकी प्राइसिंग क्या रहेगी। ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेके आपको अलग-अलग रेंजेस में मिल जाएंगे। इसके ट्यूब्स के ऊपर, इसकी क्वालिटी के ऊपर आपको प्राइसिंग निर्भर करेगी। और कौन सा आपको रिमोट वाला लेना है या नॉन रिमोट वाला, ये आपके अकॉर्डिंगली चूज़ कर लीजिए, आपके हॉस्पिटल के अकॉर्डिंगली चूज़ कर लीजिए। और किसी को भी अगर ओपन वुंड है तो वुंड के ऊपर ड्रेसिंग करने के बाद आप Air compression डिवाइस दे सकते हो, विदाउट जो ड्रेसिंग किए इसको नहीं दे सकते। आइए दोस्तों, इसको ऑपरेट कैसा करना है, जैसा कि आप देख ही रहे होंगे यहाँ पर एक मशीन रखी गई है। मशीन में ज़्यादातर ऑपरेटिंग नहीं है। यहाँ पर आपको प्रेशर एडजस्टमेंट करना रहेगा। आपको 30 से लेकर 240 प्रेशर आपको एम एम एच जी का जो प्रेशर है वहाँ तक आप एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पर एक बटन दिया गया है ग्रीन कलर का, इसको ऑन ऑफ दिया गया है। यहाँ पर प्रेस कर दोगे तो ऑन हो जाएगा, यहाँ पर ऑफ हो जाएगा। और यहाँ पर जो दिया है ये टाइमर है। और दोस्तों अब इसमें दो वर्जन्स आती हैं, एक जो मैं अभी आपको स्क्रीन पे बता रहा हूँ और दूसरा जो पीछे अभी डब्बे पे उतरा हुआ दिख रहा है वो मॉडल, ठीक है। दोनों में फ़र्क ज़्यादा नहीं है। ये मैनुअल ऑटोमेटिक काम कर लेगा, उसमें आपको रिमोट के थ्रू ऑपरेटिंग रहेगा, बस इतना ही चेंज है, ज़्यादा कुछ दोनों में अंतर नहीं है। एक में रिमोट आएगा, दूसरे में रिमोट नहीं आएगा, बस यही चेंज है। अब देखिए हम इसको ऑन कर लेते हैं नॉर्मली।
हम्म। मैंने ऑन कर दिया दोस्तों। ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए, जब तक ये ज़ीरो में रहेगा आपका कुछ भी साउंड नहीं करेगा, ये लाइट साउंड आ रहा है तो मैं साउंड आपको सुनाने की कोशिश करता हूँ। जितनी आप प्रेशर बढ़ाएंगे उतना साउंड आपको दिखाएगा। आप अपने अनुसार टाइम को सेट कर सकते हो। बस ऑपरेटिंग यही है दोस्तों, इसमें ज़्यादा कुछ ऑपरेटिंग के लिए नहीं है। पैरों पे से कैसे लगाना है, कैसे कनेक्ट करना है, ये आपको अगली वीडियो में बता दूंगा। दोस्तों अब इसके साथ क्या-क्या आपको मिलेंगे, बॉक्स के अंदर आपको एक मेन यूनिट मिल जाएगी, कुछ इस तरीके से कनेक्ट करने वाले पाइप्स मिल जाएंगे और यहाँ पर जो रखा गया है ये आपको बेल्ट्स मिल जाएंगे। एक अब्डोमेन के लिए रहेगा, दो पैरों के लिए रहेगा, दो आर्म्स के लिए रहेगा, ठीक है, आ, एक आर्म का रहेगा शायद, और आपको कनेक्टिंग वायर्स मिल जाएंगे। आप इसको यहाँ पर कनेक्ट करके पाइप्स को अपने आ, जो आपको ज़रूरी लेग का कफ चाहिए, कौन सा कफ चाहिए, वो कफ को इधर इस आ, के माध्यम से कनेक्ट करके लगा सकते हो। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसको कनेक्ट करना है। दोस्तों आपको मशीन और मशीन के ऑपरेटिंग तो मैंने बता दिया है और इसको कनेक्शंस कैसे देना है ये आपको मैं बता दूंगा। यहाँ पर कनेक्शन होता है डायरेक्टली इसको यहाँ पे जो होल्स रहते हैं इसके अंदर आपको बिठा देना है और यहाँ से जो पाइप्स निकल के आते हैं वो देखिए दो किस्म के आते हैं, एक राइट लेग के लिए और लेफ्ट लेग के लिए ये ब्रांच आता है। आपको हाथों के लिए अलग है इसका और अब्डोमेन के लिए भी अलग है। इसको बस ऐसे कनेक्शन देना होगा आपको। देखिए एक दो तीन चार, ठीक है। इसके बाद आपका पैर अंदर डालना रहता है। अंदर डालने के बाद यहाँ पे जो जिप दिया जाता है ये जिप को आपने क्लोज करना है और आ, जब आपका ट्रीटमेंट ख़त्म हो जाए जिप को आ, पहले नहीं खोलना है, पूरा एयर रिलीज़ हो जाना है। एयर रिलीज़ हो जाने के बाद आपको जिप खोलना है, वरना ये फट जाएगा। तो ये था इसका कनेक्शंस और डिटेलिंग, और इसको कैसे यूज़ करना है ये मैं आपको बता दूंगा अभी। और वीडियो के अंत तक बने रहेंगे ताकि आपको पूरा नॉलेज मिल सके। आइए दोस्तों, एक छोटी सी बात रह गई थी, इसको आम में पैरास्थीसिया और नमनेस जो आता है उस पर भी और हाथ की सूजन पर, गर्दन के दर्द पे भी इसको यूज़ किया जा सकता है और जिसको चक्कर आती है वो भी इसको यूज़ कर सकते हैं।
दोस्तों, इसको पैड्स को इस तरीके से कनेक्ट करना रहता है, ठीक है। अपने पैरों पे आपको इस जो कफ्स है वो कफ्स को आप फिट कर लीजिए और ऊंचाई पे बैठ जाइए या आप लेट के भी इसे लगा सकते हो, बैठ के भी लगा सकते हो और बस आपका पैर कहीं पे भी फोल्ड नहीं होना चाहिए। और जैसे ही आप इसको लगा लो तो इसको लॉक कर देना ज़रूरी है और पूरा एयर रिलीज़ होने के बाद ही इसको ओपन करना है, वरना ये डैमेज हो सकता है। और देखिए यहाँ पर ट्यूब्स को इस तरीके से कनेक्ट रहेंगी ऑलरेडी और एक चैनल लेफ़्ट के लिए, एक चैनल राइट के लिए रहेगा, फिर वो सारे जाके मशीन के अंदर कनेक्ट हो जाएंगे। अब इसको ऑपरेट करना बेहद ही आसान है। यहाँ पर ऑन किया, ऑन करने के बाद आपको यहाँ पर ऑन रखिएगा। ऑन रखने के बाद ये नॉब को थोड़ा सा ट्विस्ट कर लीजिए, लाइट ब्लिंक करेंगे। नॉब को ट्विस्ट करने के बाद लाइट ब्लिंक करेगा। ये कितने मिनट के लिए आपको चाहिए उतना टाइम आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने टेन मिनट सेलेक्ट किया और यहाँ से मैं एयर प्रेशर बढ़ा रहा हूँ, अभी 120 रख रहा हूँ मैं। देखते हैं 120 के बाद इसमें क्या होता है। और दोस्तों, बहुत सारे लोगों को एक डर लगा रहता है कि इसका काफ का साइज़ ये जो है इसका अगर छोटा पड़ जाए तो फिर क्या किया जाए। छोटा नहीं पड़ता है, ये बहुत ही बड़ा है आपके लिए। आपके अगर मान के चलिए 140 केजी या 150 केजी का भी पेशेंट है तब भी आप इसको लगा सकते हो। अभी हवा भरना चालू हो गया, ये मेरे लिए तो लूज़ ही है अभी, ठीक है। अभी हवा भर रहा है इसके अंदर। आइए देखते हैं ये एक इसकी साउंड भी मैं आपको बता दूं मशीन की। लो नॉइज़, बिल्कुल ही नॉइज़ आपको नॉइज़ फ्री रहती है, नॉइज़ नहीं आएगी, ठीक है। थोड़ा सा जो नॉइज़ मैंने बता दिया था वही नॉइज़ है इसमें। एक अभी मैं इसका प्रेशर जो है, प्रेशर को एडजस्ट करता हूँ। थोड़ा सा प्रेशर मैं डायरेक्टली 180 पे आ रहा हूँ अभी। हाँ, 180 के बाद मेरे को प्रेशर महसूस हो रहा है। देखिए आप भी देख सकते हो यहाँ पर, हाँ बिल्कुल ही प्रेशर ज़्यादा आ गया है अभी 180 पे और धीरे धीरे प्रेशर बढ़ते जा रहा है और एक सीक्वेंस में हो रहा है। पहले नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ ऐसा आ रहा है। एक ऐसा नहीं कि सिर्फ पूरा एक सा इसका प्रेशर है, ऐसा नहीं है। आ, नीचे से प्रेशर होता हुआ ऊपर की तरफ आ रहा है, फिर कुछ देर छोड़ दे रहा है, फिर ऐसे ऊपर आ रहा है। लग रहा है कि मेरा ब्लड फ्लो नीचे पैरों से लेके ऊपर तक जा रहा है, ठीक है। ये घर में भी आप यूज़ कर सकते हो, हॉस्पिटल्स के अंदर भी यूज़ कर सकते हो। बिल्कुल ही बढ़िया, इतना अच्छा इफेक्ट आ रहा है। शायद आपको लग रहा होगा पहले बिल्कुल इसमें एयर नहीं था, अभी इन्फ्लेशन आप देख सकते हो।
सीक्वेंटल प्रेसिंग हो रहा है, पहले नीचे की तरफ प्रेस हो रहा है, फिर हलो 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 वो प्रेसिंग ऊपर आ रहा है। अभी पूरा कम्प्लीटली फिर नीचे चले गया। देखिए आप मेरा देख सकते हो, नीचे का जो बल्ज है वो ज़्यादा है कंपेयर टू हियर, ठीक है। अभी नीचे का बल्ज बहुत ज़्यादा हो गया, वो ऑटोमेटिकली जो इसका कंप्यूटर है वो सीक्वेंट अभी यहाँ यहाँ ज़्यादा प्रेस हो रहा है, ठीक है। वहाँ से वहाँ का कम हो गया, फिर यहाँ ज़्यादा प्रेस हो रहा है मेरे हिप्स के यहाँ, देखिए आप देख सकते हैं वहाँ पे कम हो गया। तो इतनी बेहतरीन फील आ रही है दोस्तों। अभी फिर यहाँ पे एक इसने इंडिकेशन दे दिया, यहाँ पे थोड़ा कम होने लगा है और यहाँ नी जॉइंट्स के पास बढ़ने लगा है। इतनी कंफर्टेबल रिलैक्सेशन फील है इसकी, मैं आपको बातों में इसको बयान नहीं कर सकता। बिल्कुल अगर जो भी एक्सपीरियंस करना चाहता है ना वो बिल्कुल एक्सपीरियंस कर सकता है। और आप पैरालिसिस पेशेंट्स के लिए जिसको varicose veins, वेरिकोज अल्सर्स है, बहुत सारा प्रॉब्लम है पैरों के अंदर, रातों में नींद नहीं आती है, वो पेशेंट के लिए यकीन जाने ये कुछ अजब ही रहेगा, वो बिल्कुल ही सेटिस्फाई हो जाएंगे। क्योंकि एज ए डॉक्टर मैं खुद जब भी इसी को फील कर रहा हूँ ना, तो ये कुछ अजीब और आ, क्या कहते हैं इसका हम बयान नहीं कर सकते बातों में। इतनी रिलैक्सेशन, जैसे कोई ऐसे दबा रहा है आपको, इतनी प्रोफेशनली आपको दबा रहा है कि वो डिफरेंट ही है आपको, ठीक है, वो बयान नहीं कर सकते हम। सीक्वेंटली हो रहा है और आ, शायद आपको यहाँ पर पाइप देख लीजिएगा, पाइप में देख लीजिए, आपको पाइप में से डिफरेंस तो नहीं दिखेगा। यहाँ पर मैं बता दूं, अभी यहाँ पर ज़्यादा कंप्रेशन हो रहा है, नीचे की तरफ कम है। नी, आ, जिस बंदे को नींद नहीं आती है ना, मैं कहता हूँ ये लगाने के बाद हंड्रेड परसेंट उसको नींद आ जाएगी, क्योंकि इतना कंफर्ट दे रहा है, इतना कंफर्ट। और इसकी नॉइज़ आपके नींद को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करेगी। अभी मेरे एंकल्स जो है, एंकल्स के अंदर ये इतना वज़न बना रहा है, शायद बहुत अच्छा। देखिए एंकल्स के पास आप देख भी सकते हो, अभी रिलैक्स हो रहा है।